नमस्कार। साहित्य की आज की श्रृंखला में हम बात करेंगे फिर से HIMACHALI BHASHA REE MANKEE साझा काव्य संग्रह की। ये वर्ष 2023 में विकल्प प्रकाशन से प्रकाशित हुआ है और जिसका संपादन और प्रकाशन का मुझे सुअवसर मिला है। और इस काव्य संग्रह में हिमाचल प्रदेश के बारह जिला के तीस कवियों की रचनाओं को शामिल किया गया है। पहाड़ी काव्य संग्रह है। तो चलिए आज आपके समक्ष मैं प्रस्तुत करूंगी पहाड़ी में कविता, जिसे लिखा है डॉक्टर कौशल्या ठाकुर ने। इनका साहित्यिक परिचय मैं आप सभी के समक्ष कहना चाहूँगी, पढ़कर सुनाना चाहूँगी। इनका जन्म जो है बीस सितंबर उन्नीस सौ तिरसठ को हुआ है और इनके पति का नाम यशपाल सिंह ठाकुर जी और इन्होंने पीएचडी संस्कृत में की है और साथ ही साथ ये सेवानिवृत्त हुए हैं अधीक्षक शिक्षा विभाग प्राथमिक शिक्षा निदेशालय हिमाचल प्रदेश से। और इनकी प्रकाशित रचनाएं अगर हम उनकी बात करें तो हिमाचल प्रदेश के प्रतिष्ठित पत्र पत्रिकाओं के में इनकी रचनाएं शामिल हुई हैं और ये निरंतर जो है लेखन में सक्रिय हैं। हिंदी और पहाड़ी में लिखते आ रहे हैं और विभिन्न मंचों से भी हम इनको सुन सकते हैं और इनकी रचनाओं का जो है पाठ हम सुनकर आनंदित हो सकते हैं। तो चलिए इन्हीं की एक रचना, संस्कृति और संस्कार। संस्कृति संस्कारों रा ताणा रो बाणा, डूबने का हमें सोबिय बचाणा, एथरी खातरी चाहिँ हमें बीड़ा उठाणा, क्षेत्रवाद नी चाहिँ कुणिया भी फैलाणा। देश विदेश के जेबी भी जाना, ना भूलनी बोली ना छाड़ना अपना बाणा। देश विदेश के जेबी भी जाना, ना भूलनी अपनी बोली ना भूलना अपना ताना बाणा। पहाड़ी बोली दे करने आपू बिचे गलबात, पहाड़ी बोली दे करने आपू बिचे गलबात, अंग्रेजी और विदेशी ता नी गौरव खाणो। हिमाचली टोपी रो शॉल ओढ़ने, सदरे बामणे मुंडा दा धाटू लाना। हिमाचली टोपी रे शॉल ओढ़ने, सदरे बामणे मुंडा दा धाटू लाना। नाटी दे नाचना र गिद्धा भी पाना, मौज बनाने र मुंजरा भी लाना। देवी देवते रा नाम लेना न भूलना, इनोरा भी और जरूर आशीर्वाद लेना। नौवीं पीढ़ी रे लोगों के भी पौड़ी समझाना, नहीं तो मुश्किल आ जाना संस्कृति रा संस्कार बचाना, नहीं तो मुश्किल हो जाना संस्कृति रो संस्कार बचाना। तो चलिए एक और कविता इन्हीं की, हिमाचल प्रदेश।
देवभूमि मारे जन्मस्थली एथरा हमको गुमान। प्रकृति छटा एथरी निराली असो है स्वर्ग समान। हिमाचल प्रदेश मारी आन बान शान, देशों मुल्क दे मारी अलग पहचान। भोले भाले लोग एतिरे करो सबीरा सम्मान, मिलनसार स्वभाव इनोरा छल कपटता अनजान। गांव गांव जगह जगह मारे मंदिर देवस्थल, देवी देवतेरी कृपा बरसो देव मनचाहा वरदान। मिली जुलियो मना सब बिशु जातर डैडी देवठण, खुशियाँ मना सब करो देवी देवतेरे दर्शन। अनोखी मारी संस्कृति बड़े अच्छे मारे संस्कार, अनोखी मारी संस्कृति बड़े अच्छे मारे संस्कार। सुई ढाल पैरी पौना करी कर्यो एक दूजे रा आदर संस्कार। भेड़ बाकरी पशु पक्षी मारे संपत्ति या खास। आड़ू खुबानी प्लम सेब नाशपाती रे एथिरे बाग। धाटू रेजटे सौदरी लायो टोपी लागोरा बाणा। दाल चावल रोटी घी सिड्डू पोडलू मारे खाना, पोल्डू मारे खाना। तरह तरह रे पेड़ एतिरे बुरांश देवदार मोरू बान। रंग बिरंगी फसल उपजो गेहूं जौ कुकड़ी। ज्वालाजी मंदिर दे जड़ो खंड जोत। ताते पानी कुल्लू नगर गर्म पानी रे स्रोत। मणिमहेश कैलाश पर्वत शिव भोले रा वास। ऋषि रचो एतिरी उपनिषद की तपस्या दिन रात। तो ये थी डॉक्टर कौशल्या ठाकुर जी की कविता पहाड़ी में, महासुई बोली में। तो चलिए आज के साहित्य में बस इतना ही। आप भी साहित्य श्रृंखला में अगर जुड़ना चाहते हैं तो ज़रूर हम तक अपनी रचनाओं को, अपनी कविताओं को, पुस्तक को आप भेज सकते हैं और इस श्रृंखला का हिस्सा बन सकते हैं। और साथ ही साथ Him Vani फेसबुक पेज और Himalayan global village YouTube channel, Him Vani YouTube channel को आप ज़रूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी कीजिए, ताकि हमारी जो हिमाचली लोक संस्कृति है उसका संरक्षण और संवर्धन के लिए हम सब मिलकर प्रयास करें और हिमाचली पहाड़ी भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए हम सभी को मिलकर प्रयास करना है। ये छोटा सा प्रयास हम सभी की ओर से होना चाहिए, ताकि जो हमारी आने वाली पीढ़ी है, भावी पीढ़ी है, उन तक हम अपनी लोक संस्कृति, अपनी हिमाचली पहाड़ी भाषा को बचा कर रख सके। जो विलुप्त हो रही पहाड़ी भाषा है, इसके जो शब्द है, उन सभी को हमें आने वाली पीढ़ी के लिए बचा कर रखना है, संरक्षण करना है, संवर्धन करना है। इस दिशा में हम सबको मिलकर काम करना है। धन्यवाद।